The Lallantop के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।
नमस्ते, मेरा नाम सौरभ है, आप The Lallantop देख रहे हैं। इन दिनों सोशल मीडिया पर एक बात खूब प्रचारित की जा रही है कि संत रविदास ने अपनी पोथी में कोरोना वायरस का पहले ही जिक्र कर दिया था। आइए जानते हैं सत्य क्या है। सोशल मीडिया पर एक तस्वीर वायरल हो रही है, इसमें दावा किया जा रहा है कि गुरु रविदास ने अपनी पोथी में कोरोना, चीन और भारत के विश्वगुरु बनने संबंधित बातें लिखी हैं। कविता नुमा ये रचना छह पैरा की है। इसमें इटली में कोहराम मचने और तीसरा प्रलयकारी युद्ध होने की बात भी लिखी गई है। ये दावा फेसबुक और व्हाट्सएप पे खूब वायरल है। ये देखिए, सभी तरफ कोहराम मचेगा, कैसे हिंदुस्तान बचेगा, नेता मंत्री और अधिकारी जान बचाना होगा भारी। ये संत रविदास जी की पोथी कहकर इसको प्रचारित किया जा रहा है। ट्विटर पर भी ये फोटो शेयर हो रही है। संत रविदास के नाम पर कई कविताओं और भजनों का संकलन मिलता है, जिन्हें संत रविदास जी की पोथी के नाम से जाना जाता है। हम्म, इसके नाम से यह दावा हो रहा है। हमने Padtaal की, Padtaal में यह दावा झूठ निकला। Padtaal के लिए सबसे पहले हमने इंटरनेट पर उपलब्ध गुरु रविदास की पोथी खोजी। यहाँ हमें जगत गुरु रविदास अमृतवाणी एवं संक्षिप्त जीवन नाम से एक किताब मिली। इसके टीकाकार यानी कि व्याख्याकार हैं संत सुरेंद्र दास बाबा। ये किताब श्री गुरु रविदास जन्मस्थान चैरिटेबल ट्रस्ट की तरफ से प्रकाशित की गई है। इसके संस्थान का जो मुख्यालय है वो पंजाब के जलंधर के पास सचखंड बल्ला नाम की जगह पे है। आठ सौ से ज़्यादा पन्नों के इस ग्रंथ को रविदासी मत में सबसे बड़ा संकलन माना जाता है। इस किताब में कहीं भी कोरोना या भारत के विश्वगुरु बनने जैसी बातों का कोई जिक्र नहीं है। अगर आप The Lallantop की वेबसाइट पर जाएंगे तो इस पूरी ग्रंथावली को पढ़ सकते हैं, हमने लिंक दे रखा है। फिर हमने इस बारे में और जानकारी के लिए श्री गुरु रविदास जन्मस्थान चैरिटेबल ट्रस्ट के महासचिव सतपाल विरदी जी से संपर्क किया। उन्होंने वायरल हो रही तस्वीर को झूठा बताया। क्या कहा उन्होंने? गुरु रविदास ने कभी भविष्यवाणी जैसी बात नहीं की, उन्होंने जीने की राह दिखाई जिसे आज हम सब लोग फॉलो करते हैं। वायरल हो रही तस्वीर में जो पंक्तियां लिखी हैं वह गुरु रविदास जी की अमृतवाणी नहीं है। गुरु साहब ने इतना कुछ बेहतर लिखा है, बताया है, सिखाया है, लेकिन न जाने क्यों कुछ शरारती लोग गलत और आधारहीन बातों को गुरु साहब के नाम से जोड़कर वायरल कर रहे हैं। ये बहुत दुखद है। हमने इसके अलावा रविदासिया मत की वेबसाइट पर उपलब्ध कुछ और ग्रंथों को भी जांचा, उसमें भी ऐसी बात नहीं मिली। संत रविदास का जन्म पंद्रहवीं शताब्दी में माना जाता है। उनकी अधिकतर रचनाएं ब्रजभाषा में हैं, कहीं-कहीं अवधी और फारसी के शब्द भी हैं। अमृतवाणी में मौजूद रचनाओं को वायरल हो रही पंक्तियों के साथ तुलना करने पर स्पष्ट अंतर दिखता है कि ये बातें संत रविदास की रविदास की शैली में नहीं लिखी गई। दूसरी बात, संत रविदास के समय नेता और ये सब चीज़ें थी भी नहीं, और देशों का जिस तरह से जिक्र है वो भी नहीं था, भाषा का भी इस तरह से चलन नहीं था। तो ये सीधे तौर पर कोई फ्रॉड कर रहा है संत रविदास के नाम पर। अगर आपके पास भी कोई मैसेज पहुंचता है जिसकी सत्यता संदिग्ध लगती है तो भेजिए हमें Padtaal के लिए। हमारा पता है Padtaal mail at Gmail dot com.